हेलो स्टूडेंट्स, मैं बीपी सिंह आज आपके लिए एल्जेब्रा का न्यू टॉपिक लेके आया हूं जिसका नाम है cyclic Group. वैसे cyclic Group से पहले आपको ग्रुप आना चाहिए और मैंने एल्जेब्रा का लगभग 30 से 35 लेक्चर डाल रखे हैं, पूरा एल्जेब्रा कवर कर रखा है। cyclic Group बच्चों के कमेंट आए थे कि साफ दिखाई नहीं दे रहा, इसीलिए मैं आज cyclic Group दोबारा बता रहा हूं। तो इसमें मैं आपको लगभग 3 एग्जाम्पल, 3 थ्योरम और फिर छोटे-छोटे 5-4 क्वेश्चन और दूंगा। कहने का मतलब आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होगी, लगभग 5 से 7 नंबर का एग्जाम में आज की वीडियो से जरूर मिलेगा। तो सबसे पहले हम समझते हैं cyclic Group होता क्या है। cyclic Group का एक ग्रुप ही होता है जो मैंने आपको बताए हैं, वही मैं क्वेश्चन उठाऊंगा यहां पर। बस इस ग्रुप के अंदर कम से कम एक एलिमेंट पूरे ग्रुप को जनरेट करे, अर्थात एक या एक से अधिक दो एलिमेंट किसी ग्रुप को जनरेट करें तो वो ग्रुप cyclic Group कहलाता है। तो चलिए पहले मैं डेफिनेशन लिखता हूं, फिर आपको क्वेश्चन बताऊंगा, ठीक है। Cyclic group, if a group G contain an element X belongs to G, और इसकी फॉर्म कैसी होगी, is the form of A की power n, where n belongs to I, I क्या है, is the set of integer and A B generator. N integer है और a generator है, और फॉर्म कैसी होगी, a की पावर n की, तब generator is called cyclic group. That is G equal to A की पावर 2, 3, 4, 5, 6, कहीं तक भी लें, ए की पावर 11 बराबर आइडेंटिटी। अब यहां देखिए, पहले तो जी लिखा है, स्वाभाविक है ये ग्रुप होना चाहिए, और एक ही एलिमेंट है जो पूरे को जनरेट कर रहा है, इसका मतलब ये क्या है, cyclic Group है। तो मैं क्वेश्चन में आपको बताऊंगा जनरेटर, या सादा भाषा में समझ लीजिए, जिस ग्रुप के अंदर जनरेटर होगा वही ग्रुप cyclic Group कहलाएगा। जैसे एग्जाम्पल देखिए, to prove that the set of cube root of unity is a cyclic group under मल्टीप्लीकेटिव। तो सबसे पहले हमें ये ग्रुप सिद्ध करना है। अब ग्रुप सिद्ध करने के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा आखिर दे क्या रखा है। क्यूब रूट्स ऑफ यूनिटी, किसी की पावर थ्री का मान वन, ऐसा तो ओमेगा होता है, और जब ओमेगा होता है तो उसके साथ कौन कौन से एलिमेंट होते हैं, उसमें हमने देखा है वन, ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर होता है। तो चलिए लिखते हैं group one omega omega square H omega Q equal to one. सबसे पहले मैं इसे ग्रुप सिद्ध कराऊंगा और इसी में से एक एलिमेंट या दो एलिमेंट आपको बताऊंगा जो इसको जनरेट करेंगे, तब हम दावे के साथ कहेंगे कि वास्तव में यह एक cyclic Group है। ठीक है, अगर वीडियो आज की आपको पसंद आती है तो प्लीज आप अपने फ्रेंडों के साथ जरूर शेयर करें, मुझे आपके सपोर्ट की बहुत जरूरत है। ठीक है, तो सबसे पहली property closure axiom, let any two element ले लेते हैं वन और ओमेगा, जहां पर वन और ओमेगा बिलोंग्स टू जी, तो वन डॉट ओमेगा करो चाहे omega dot one, answer omega आ गया। यहां लिख रहा है एनी टू, आप कोई से दो ले सकते हैं, यहां ओमेगा स्क्वायर ले सकते थे, ठीक है, कोई से ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर ले सकते थे, वन और ओमेगा स्क्वायर जो तुम्हें पसंद आए, क्योंकि मैंने भी कोई से दो लिए हैं, जहां पर ओमेगा बिलोंग्स टू जी। अब ये देखिए यहां ऑपरेशन लगने के बाद जो भी आंसर आए वो इसके अंदर मिलना चाहिए। अगर यहां मिल गया तो, तो ये सेटिस्फाई है, नहीं मिला तो सेटिस्फाई नहीं है। और बहुत अच्छी तरह आपको समझना हो तो एल्जेब्रा के पहले चार लेक्चर अगर आपने पढ़ लिए तो पूरा एल्जेब्रा फर्स्ट क्लास होता चला जाएगा। ठीक है, और चिंता ना करें, अब के मैं आपको पूरी रिंग, पूरा एल्जेब्रा फिनिश करके दूंगा विद एग्जाम्पल विद थ्योरम के। ठीक है, आइए तो दूसरी प्रॉपर्टी लेते हैं। दूसरी प्रॉपर्टी है क्लोजर के बाद एसोसिएटिव एक्सियम। इसमें तीन एलिमेंट लेते हैं, लेट एनी थ्री एलिमेंट, तीन एलिमेंट तो ये तीनों ही ले लें, अब क्या बचा इसमें, one omega omega square, one omega और ओमेगा स्क्वायर बिलोंग्स टू जी, तो one dot omega dot omega square, one dot omega dot omega square. ये तो आप जानते हैं साहचर्य का नियम, एसोसिएटिव लॉ। तो वन डॉट ओमेगा क्यू हो गया, one dot one equal to one. यहां देखिए omega dot omega square, omega Q की वैल्यू क्या हो गई वन, जहां पर one is also belongs to G, इसके अंदर मिल गया। अब तीसरी प्रॉपर्टी है आइडेंटिटी।
आइडेंटिटी एक्सियम। जब मल्टीप्लिकेटिव की कहानी आए तो हमेशा वन आप आइडेंटिटी मानेंगे, ठीक है। तो लेट वन बी आइडेंटिटी, ये इतना आप हर क्वेश्चन में लिखेंगे। इसके बाद इसमें से कोई सा एक एलिमेंट उठाएंगे and let one be the identity and omega square belongs to G. तब आप वन डॉट ओमेगा स्क्वायर कर लें चाहे ओमेगा स्क्वायर डॉट वन, लौट के ओमेगा स्क्वायर ही आया। ओमेगा स्क्वायर पे कोई फर्क तो नहीं पड़ा, इसीलिए वन को आइडेंटिटी कहा गया है कि तेरी मल्टीप्लाई किसी में कर दें कोई फर्क ही नहीं पड़ता, चल तू आइडेंटिटी है। जहां पर omega square belongs to G, तो ये भी इसके अंदर है। अब चौथी प्रॉपर्टी रही है आपकी इनवर्स। इसके अंदर से हर एलिमेंट का इनवर्स होना चाहिए, पर मैं तो सबसे सरल बता रहा हूं तो चुटकियों में हो जाए। वन ले लीजिए, वन का इनवर्स वन होता है और वन इसके अंदर है। ओमेगा का इनवर्स क्या होगा, वन अपॉन ओमेगा, और वन अपॉन ओमेगा होता है ओमेगा स्क्वायर। ये भी मैं बता दूंगा यहां। तो इनवर्स एक्सियम देखिए, let one be inverse of one, तब one dot one equal to one, जहां पर वन बिलोंग्स टू जी। चारों प्रॉपर्टी सेटिस्फाई होगी, वन इसके अंदर है। आप लिखेंगे all property are satisfy, therefore G is a multiplicative group. आइए, मैंने अभी बोला था यहां जैसे ओमेगा का ले लो या ओमेगा, मल्टीप्लिकेटिव में पांच का इनवर्स एक बटे पांच, दस का इनवर्स एक बटे दस, ए का इनवर्स वन अपॉन ए। तो ओमेगा आप कहते सर हम तो ओमेगा ले रहे हैं, तो ओमेगा का इनवर्स क्या होता है, ओमेगा का होता है वन अपॉन ओमेगा। आप कहेंगे सर जी वन अपॉन ओमेगा तो इसमें है नहीं, है कहां है देखिए, वन की जगह पे आप लिखोगे omega cube upon omega, cut के कितना आयो ओमेगा स्क्वायर। इसका मतलब वन अपॉन ओमेगा की जगह पे क्या है यहां ओमेगा स्क्वायर। ऐसे ही आप ओमेगा स्क्वायर ले सकते हैं, तो ओमेगा स्क्वायर का इनवर्स होगा क्या, वन अपॉन ओमेगा स्क्वायर, और वन की जगह पे आप क्या लिखेंगे ओमेगा क्यू, कट के क्या आएगा ओमेगा। तो सारे एलिमेंट इसमें मिल जाते हैं, लेकिन सबसे सरल था वन का इनवर्स वन, खत्म कहानी। अब मैंने सिर्फ ये ग्रुप सिद्ध किया है। गुरुजी ये तो cyclic Group पूछ रहा था, फिर ये cyclic Group भी बताता हूं। अब but G can be written as omega, omega square, omega cube, omega four, omega five, six, dot dot, कुछ भी लिख सकते हैं। ये सारे एलिमेंट ओमेगा सिक्स आप कहें तो इसके अंदर मिलेगा। तो इसी ग्रुप को मैंने जनरेट कर दिया केवल सिंगल एलिमेंट ओमेगा से। अब आप कहेंगे सर जी मिलेगा कैसे, चलो यहां से करते हैं ओमेगा सिक्स। ओमेगा सिक्स को लिख सकते हो ओमेगा क्यू ओमेगा क्यू, इसका मान वन, इसका मान one, one dot one equal to one, ये रहा।
हम कह रहे हैं सर जी ओमेगा फाइव बताओ, लो omega cube into omega square, इसका मान वन, सिर्फ बचा ओमेगा स्क्वायर, तो ओमेगा फाइव की जगह पे ओमेगा स्क्वायर। सर जी ओमेगा फोर बताओ, लो ओमेगा फोर को लिखोगे omega into omega four, omega cube, तो इसका मान वन, क्या बचा ओमेगा। आप यहां बीस ले लें, ओमेगा की पावर कुछ भी ले लें, आप तीन में तोड़ दीजिए, अपने आप आंसर आ जाएगा। तो हमने यहां क्या देखा, इस ग्रुप को ओमेगा जो एक ही एलिमेंट है जनरेट कर रहा है, इसलिए लिखेंगे omega is the generate of this group. Here omega is the generator, so that G is a cyclic group. अब एक बात और बताऊं आपको, ओमेगा स्क्वायर भी इसका जनरेटर है। आप ओमेगा स्क्वायर लिख लो, यहां दिखाई दे रहा होगा। जी को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ओमेगा स्क्वायर, ओमेगा स्क्वायर के ऊपर स्क्वायर, ओमेगा स्क्वायर के ऊपर क्यू की पावर फोर डॉट डॉट। अब आप कहोगे सर जी ये तो आठ हो गया, आठ तीन ते भाग करो, इसी में मिल जाएगा। जैसे आपने ये सेट किया, ये छह है, छह का मतलब यहां कितना बताया था वन, तो इसका वन हो गया। क्लियर? तो इस ग्रुप के दो जनरेटर मिले, ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर। तो कंपटीशन या मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के आधार पर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहा। प्रूफ करने के लिए तो ये आता ही है, जहां एमसीक्यू क्वेश्चन है वहां इसमें से पूछा जा सकता है कि इसमें जनरेटर कौन कौन से हैं, तो इसमें बस दो ही होते हैं, ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर। तो ये टॉपिक, ये क्वेश्चन कैसा लगा प्लीज आप कमेंट करके जरूर बताएं, ठीक है। चलिए तो अब मैं आपको एग्जाम्पल टू दिखा रहा हूं जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, और ये एग्जाम्पल जो मैं बता रहा हूं हर राइटर की बुक में मिलते हैं। आप पर किसी भी राइटर की बुक हो, बस आपके सिलेबस में एल्जेब्रा हो, तो मेरा पूरा जो प्ले लिस्ट है एल्जेब्रा की वो आपके लिए बहुत ही यूजफुल है। मैंने उस पर topic wise topic, topic wise topic डाल रखे हैं और लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। चलिए तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, example two, to show that the set of the form one minus one I minus I is a cyclic group with respect to multiplicative. Clear? आइए तो सबसे पहले इसमें तो फॉर्म दे रखी है, ये ऐसे भी लिख सकते हैं इस क्वेश्चन को, to prove that the set of fourth root of unity, किसी की पावर फोर की वैल्यू वन, ऐसे भी ये आ जाता है, ठीक है। तो प्रूफ जी इक्वल क्या दे रखा है, one minus one I minus I as I four की वैल्यू वन। सबसे पहले बताइए हमें क्या करना होगा, ये ग्रुप सिद्ध करना होगा, फिर इसके अंदर एलिमेंट ढूंढने होंगे जो पूरे ग्रुप को जनरेट करेगा। अगर मिल गया तो cyclic Group है। तो चलिए पहली प्रॉपर्टी, Closure axiom, let any two element, कौन कौन से ले लेते हैं, वन और माइनस वन, जहां पर वन और minus one belongs to G. One dot minus one कर लो या minus one dot one, answer minus one आया, जहां पर minus one is also belongs to G, minus one इसके अंदर है। अब आप ध्यान रखें यहां जो आंसर आएगा वो इसमें होना चाहिए। दूसरी प्रॉपर्टी है एसोसिएटिव, इसमें तीन लेते हैं, लेट एनी थ्री एलिमेंट, ले लिया वन माइनस वन और आई, जहां पर वन माइनस वन और I belongs to G, one dot minus one dot I या one dot minus one dot I. आइए अब इसे सॉल्व करते हैं। तो वन डॉट इसकी इसमें गुणा करोगे तो माइनस के आई, फिर करोगे तो टोटल माइनस आई, इसकी multiply minus one dot I और फिर करोगे तो माइनस आई, जहां पर minus I belongs to G, minus I है। तीसरी प्रॉपर्टी है identity, let one be identity and minus I belongs to G, तब माइनस I dot one कर लो चाहे वन डॉट माइनस आई करो, लौट के माइनस आई आया, जहां पर minus I belongs to G. Here one is identity. अब चौथी प्रॉपर्टी और रही है इनवर्स की, तो वही property one is the inverse of one सबसे सरल है। आप इनमें से कोई और भी ले सकते हैं और उसका भी इनवर्स इसके अंदर है, जैसे मैंने ओमेगा का दिखाया था, लेकिन मैं चाहता हूं कि आपको सरल पॉइंट मिले। चौथी प्रॉपर्टी है inverse, let one be inverse of one, तब वन डॉट वन बराबर वन, जहां पर वन बिलोंग्स टू जी। आप कहेंगे सर हमें तो आई का इनवर्स दिखाइए, तो आई का इनवर्स होगा वन अपॉन आई। आप कहेंगे वन अपॉन आई तो इसमें है नहीं, वन का मतलब यहां क्या होता है, आई की पावर फोर अपॉन आई, यहां बचा आई क्यू, इसे लिख सकते हैं आई स्क्वायर इंटू आई, इसका मान माइनस और यहां बचा आई, तो वन अपॉन आई का क्या होता है, माइनस आई इनवर्स, तो आई का इनवर्स क्या हो गया, माइनस आई, तो माइनस आई इसके अंदर है। आप लेते माइनस आई तो माइनस आई का इनवर्स आई हो जाएगा, माइनस वहां पहुंच जाएगा, तो क्लियर। आइए अब हम लिखेंगे all property are satisfy, therefore G is a group under multiplicative. लेकिन सर जी ये तो cyclic Group पूछ रहा था, ठहरिए साइकिल भी बताते हैं। But G can be written as कैसे लिख सकते हो जी को? I, I square, I cube, four, five, six, seven. इस ग्रुप को आई जनरेट कर रहा है। क्यों कर रहा है? तुम कहो ये सारे जितनी भी पावर कितनी भी बड़ी ले लो, इनसे ज्यादा नहीं हो सकते, यही चार एलिमेंट मिलेंगे। कैसे? इसका मान आई, इसका होता है माइनस वन, आप जानते ही होंगे। आई क्यू का माइनस आई, आई फोर का वन, आई फाइव का आई, आई सिक्स का माइनस वन। आप खोलना तो जानते ही हैं। इसका मतलब इस ग्रुप को क्या जनरेट कर रहा है? आई। जब इसमें आई जनरेट है तो इसका मतलब ये cyclic Group है। क्लियर? तो here I is the generator of this group, therefore G is a cyclic group. अब इसमें माइनस आई भी हो जाएगा, उसमें मैंने बताया था ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर। अब मैं यहां नोट लिखे देता हूं, minus I is also its generator. तो यह भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आ सकता है, इस ग्रुप के जनरेटर क्या है? आई और माइनस आई। तो उम्मीद करता हूं यह क्वेश्चन भी आपको बहुत अच्छा लगा होगा। मुझे एक वीडियो बनाने में लगभग 24 घंटे लगते हैं, क्योंकि मैं इतना बड़ा नहीं हूं, मैं ही बनाता हूं, मैं ही एडिट करता हूं। कुछ शुरू की आप वीडियो देखेंगे तो मुझ पर बनानी भी नहीं आती थी। तो प्लीज आप मेरी मदद करें, बस अपने फ्रेंडों को मेरी वीडियो शेयर करते रहें, ठीक है। और अभी तो मैं इसमें बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम बताने वाला हूं, कितने जनरेटर होते हैं ग्रुप के अंदर वो बताने वाला हूं। बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है ये वीडियो, प्लीज कहीं से स्किप मत करना, ठीक है। चलिए तो एक और क्वेश्चन आपको मॉडुलस का बताता हूं कि मॉडुलस का मल्टीप्लिकेटिव से ग्रुप तो हो जाएगा, मगर वो cyclic Group कैसे होगा, ठीक है। To prove that the set G equal one two three four five six mod seven with respect to multiplicative is a cyclic group. तो यानी ग्रुप में ये नंबर ऑर्डर 6 हो गए और मॉड उसका 7। तो सबसे पहले तो मुझे ये ग्रुप सिद्ध करना है और फिर इसके अंदर कोई एक ऐसी एलिमेंट देखना है जो इस पूरे ग्रुप को जनरेट करे। क्लियर? तो ग्रुप वैसे मैंने ये आपको एल्जेब्रा के आप फर्स्ट लेक्चर देखेंगे लगभग, तो ये पांचवा या छठा लेक्चर होगा जिसमें मॉडुलस के क्वेश्चन मैंने आपको कराए होंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले इसे प्रूफ करने के लिए मल्टीप्लिकेटिव से हम मॉडुलस के अकॉर्डिंग एक टेबल बनाते हैं। उसमें मैं सिखाता हूं, अगर आप पर टेबल आ गई तो फिर तो एक एक लाइन में सॉल्व कर दूंगा, और टेबल भी इसलिए बना रहा हूं कि टेबल के अकॉर्डिंग इनवर्स आपको आसान हो जाएगा। कैसे? Proof जी इक्वल दे रखा है one two three four five six और मॉड कितना है इसका, मॉड सेवन है। तो सबसे पहले हम टेबल बनाते हैं, मल्टीप्लाई सेवन, यहां one two three four five six, यहां one two three four five six. चलिए अब समझिए आप, इसकी मल्टीप्लाई इसमें करेंगे वन, दो की इसमें करेंगे दो, तीन, चार, पांच, छह, मल्टीप्लाई एक में करेंगे, यहां आंसर लिखेंगे। ये तो क्लियर समझ में आ गई होगी, आगे थोड़ी सी भारी पड़ेगी लेकिन मैं हर पॉइंट समझाऊंगा। इसकी मल्टीप्लाई इसमें करेंगे दो, दो की इसमें करेंगे चार, तीन दूनी छह, चार दूनी एक। आप कहेंगे सर चार दूनी आठ, यहां एक कैसे लिखा है? यहां मॉडुलस सात दे रखा है। जब सात या सात से ज्यादा आ जाए तुरंत आप सात की भाग करोगे, जो शेष बचता है वो आंसर कहलाता है यहां रिमाइंडर। जैसे चार दूनी आठ, सात की भाग करोगे तो शेष एक बचेगा, लिख दिया। पांच दूनी दस, दस में सात की भाग करोगे एक बार जाएगा, शेष बचेगा तीन। अब छह दूनी बारह, बारह में सात की भाग करोगे शेष बचेगा पांच। क्लियर समझ में आ गई होगी टेबल, एक बार और देख लीजिए। एक तिया तीन, दो तिया छह। सर यहां तो पूरा लिख रहे क्योंकि यहां सात से छोटा है, भाग जाएगा ही नहीं, अब बड़ा आएगा तब भाग देंगे। तीन तिया नौ, दो, चार तिया बारह, पांच। समझ गए वहां दो क्यों आया, नौ में सात की भाग करोगे तो दो, और चार तिया बारह में सात की भाग करोगे तो शेष बचेगा पांच। पांच तिया पंद्रह, एक। आप कहेंगे सर पंद्रह में सात की भाग करेंगे तो आठ, अरे आठ कैसे बच जाएगा, सात से ज्यादा बच जाएगा, रिमाइंडर तो कम होता है, तो सात दूनी चौदह, तब बचेगा शेष एक। छह तिया अठारह, सात दूनी चौदह, भाग करोगे शेष बचेंगे चार। अब मैं तेज कर रहा हूं, यहां चार, चार दूनी आठ, तीन चौक बारह, चार चौक सोलह, पांच चौक बीस, छह चौक चौबीस, सात तिया इक्कीस और तीन चौबीस। एक पंजे पांच, दो पंजे दस, तीन पंजे पंद्रह, चार पंजे बीस, पांच पंजे पच्चीस और छह पंजे तीस। एक छिक्का छह, दो छिंग बारह, चार तीन दो एक। ये टेबल बनानी आप पर आ गई। अब देखिए पहली प्रॉपर्टी होती है क्लोजर एक्सियम।
इनमें से कोई से भी दो एलिमेंट लेते हैं और उनकी मल्टीप्लाई करते हैं। Let three comma four belongs to G, तो थ्री इंटू फोर बराबर आएगा पांच। अब कैसे आएगा, वैसे मैं लिखूं तो पांच मॉड सेवन। सर जी एक समझ में नहीं आया मेरे बच्चे, यहां बारह, बारह में सात की भाग करो, शेष कितना बचा पांच, तो इसका आंसर कितना आया पांच आया, जहां पर पांच is also belongs to G, closure is satisfy. आप सारे एलिमेंटों की गुणा करके दिखा सकते हैं, लेकिन कोई से भी दो एलिमेंट लेकर लेते हैं और आंसर इसके अंदर मिल गया ये वाला पांच। अब दूसरी property associative, let three comma four comma five belongs to G, मैंने लगातार ले लिए, तो three into four into five equal to three into four into five. अब सबसे पहले थ्री तो यही रहेगा, चार पंजे बीस, छह की भाग करो, सात की सात दूनी चौदह, शेष बचा सिक्स। मैं यहां दिखाऊंगा फोर इंटू फाइव बराबर सिक्स मॉड सेवन। अब छह तिया अठारह, कितने हो गए अठारह, अठारह को आप लिखोगे चार मॉड सेवन। भाई छह तिया अठारह, सात दूनी चौदह, चार ही तो बचे, जहां पर चार is also belongs to G. ये आंसर इसमें मिलना चाहिए। अब आप इधर का करोगे, इधर नहीं दिखाई दे रहा हो तो मैं यहां कर रहा हूं। पहले करेंगे थ्री इंटू फोर और इंटू फाइव, तो थ्री इंटू फोर का मतलब तीन चौक बारह, पांच मॉड सात हो गया। तो यहां की जगह पे लिखोगे आप पांच इंटू पांच, यहां का आंसर कितना आया पांच, पांच पंजे पच्चीस, और पच्चीस में सात की भाग सात तिया इक्कीस, चार बचा, तो चार मॉड सेवन। अब आप देखिए यहां भी फोर मॉड सेवन आया, तो यहां भी यही आना चाहिए था ना, नहीं ये तो प्रॉपर्टी खराब हो जाती। तो इसका मतलब दोनों हमारी आमने सामने की सही रही और चार क्या है बिलोंग कर रहा है जी में, तो एसोसिएटिव भी सेटिस्फाई हुई। क्लियर समझ में आ रहा है ना? प्लीज झूठ मत बोलना, नहीं समझ में आया तो डिसलाइक कर देना, और समझ में आ रहा हो तो अपने फ्रेंडों को जरूर शेयर करना, ठीक है। आइए तीसरी प्रॉपर्टी होती है आइडेंटिटी। इसमें हमने देखा हर रो कॉलम, हर एक कॉलम में देखोगे तो वन मिल जाएगा आपको, और प्रत्येक रो में देखोगे तो वन मिल जाएगा, और वन क्या है आइडेंटिटी है। तो बस यहां लिखते हैं वन is identity element, बस इतना ही दिखाते हैं, यहां किसी की मल्टीप्लाई की जरूरत नहीं है। आइए अब चौथी प्रॉपर्टी इनवर्स, इसी वजह से मैंने ये टेबल बनाई थी, इनवर्स एग्जिम, ये थर्ड प्रॉपर्टी और ये फोर्थ। तो आप यहां एलिमेंट लिखेंगे, और नीचे उसका इनवर्स लिखेंगे 1 2 3 4 5 6। आपको पता है एडिशन में आइडेंटिटी जीरो होती है और मल्टीप्लिकेटिव में आइडेंटिटी वन होती है। फिर मैं लास्ट में क्या बोलता था कि इनवर्स में जो आंसर आता है वो आइडेंटिटी होती है, एडिशन से आंसर जीरो आता है और मल्टीप्लिकेटिव से इनवर्स में आंसर एक आता है। चलिए यहाँ जगह है, मैंने कही पांच का इनवर्स कितना होगा, एक बटे पांच कट गो तो कितना है वो वन, वन आइडेंटिटी आंसर आ गया। अगर इसे मैं एडिशन में करता तो पांच का इनवर्स कितना होता है, माइनस पांच, ये कट गया, क्या आ गया जीरो। तो अब हमें देखना है कि आंसर वन कहां कहां आ रहा है। जहां आंसर वन आ रहा हो तो ये दोनों एलिमेंट एक दूसरे के इनवर्स कहलाते हैं। आइए टेबल से समझाते हैं। तो एक तो आंसर वन ये आया तो वन का इनवर्स वन, इसमें देखोगे वन आ रहा है तो दो का चार, चार का दो, इसका इनवर्स चार और चार का हो गया दो। फिर समझ लीजिए दूसरी भाषा में, इनमें से आपस में मल्टीप्लाई करिए, आंसर एक आ जाए, क्या आ जाए एक, एक का मतलब शेष एक आ जाए, तो वो दोनों एलिमेंट एक दूसरे के इनवर्स कहलाते हैं। या टेबल से देख लीजिए, यहां वन आ रहा है तो पांच और तीन, पांच का तीन का पांच और पांच का तीन। फिर अगली बार में ये यहां आ रहा है छह का इनवर्स छह। अब दोबारा समझ लो, छह छह छत्तीस, सात की भाग क्या बार गई पैंतीस, सात पन्ने पैंतीस, एक शेष बचा, एक शेष बचना चाहिए सब में, तभी दोनों इनवर्स। तीन पंजे पंद्रह, सात दूनी चौदह, शेष एक बचा, चार दूनी आठ, एक शेष बचेगा। जब शेष एक बचता है तो दोनों एलिमेंट एक दूसरे के इनवर्स कहलाते हैं। अभी मैंने आपको ये सिर्फ ग्रुप सिद्ध करके दिखाया है। तो all property are satisfy, G is a group under multiplicative. लेकिन सर जी वो तो साइक्लिक पूछ रहा है, ठहरिए साइक्लिक भी है। आइए हम इसमें से तीन को उठाते हैं, इस वाले एलिमेंट को, बाकी हमने करके देखे नहीं होंगे, तीन हो जाता है क्योंकि जनरेटर के लिए इसमें एक या दो ही एलिमेंट ऐसे होंगे जो इस पूरे ग्रुप को जनरेट करेगा। तो पहले तीन ही चेक करके आपको बताते हैं। तीन की पावर वन थ्री, थ्री की पावर टू कितना हो गया, तीन तिया नौ, और यहां लिखेंगे टू मॉड सेवन। थ्री की पावर थ्री सत्ताईस हो गया, सात की भाग करेंगे तो सात चौक अट्ठाईस ज्यादा, सात तिया इक्कीस, तो यहां बचेगा छह मॉड सेवन। थ्री की पावर फोर, थ्री की पावर फोर को मैं कैसे सरल करूं, इसे लिख सकता हूं थ्री की power three into three. Three की पावर थ्री का आंसर सिक्स है, सिक्स इंटू थ्री ये हो गया अठारह, अठारह में सात की भाग करोगे फोर मॉड सेवन, यहां रिमाइंडर बचता है, सात की भाग कर रहे हैं मॉड सेवन है। आप थ्री की पावर दस बीस कितना भी डालें, जैसे थ्री की पावर फाइव लेंगे तो मैं लिख सकता हूं थ्री की पावर फोर इंटू थ्री, थ्री की पावर फोर का मान आया फोर, ये आंसर माना जाता है फोर इंटू थ्री, अब ये हो गया ट्वेल्व। अब ट्वेल्व है तो इसे कैसे लिखेंगे हम, फाइव मॉड सेवन। तो इसका मतलब इसको थ्री क्या कर रहा है, जनरेट कर रहा है। देखिए यहां तीन मिल गया, दो छह चार पांच, सारे एलिमेंट मिलते चले जाएंगे आप अगर खोलेंगे तो, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, here Three is the generator so that G is a cyclic. अगर ये लाइन नहीं दिखाई दे रही तो G is a cyclic group. Clear? अब मैं आपको इसके बाद तीन एग्जाम्पल दे दिए। अब 100% पहले दो थ्योरम दे रहा हूं, फिर इसके बाद छोटे-छोटे क्वेश्चन बताऊंगा जो कंपटीशन के तौर पर और एमसीक्यू के तौर पर बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए तो 100% इंपॉर्टेंट थ्योरम कंपटीशन के तौर पर भी वो आती है, ट्रू फॉल्स में भी आ जाती है और प्रूफ करने की तो लगभग एक साल छोड़कर एक साल आती रहती है। आइए थ्योरम कौन सी है? All cyclic group are abelian, proof. ये थ्योरम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, मान लीजिए let G1 and G2 be any two finite subgroup of a group G। सबसे सरल आपको ये ऐसे नहीं लगेगा कि ये थ्योरम है, ये आपको लगेगा कि ये एक छोटा सा एग्जाम्पल है। इतना सिंपल वे बताऊंगा। दो मैंने फाइनाइट ग्रुप मान लिए, G1 and G2 be any two finite subgroup of a group G। ये लाइन तो याद कर लोगे। Let m comma n belongs to I, और ये क्या चीज है? Is the set of integer integers and let A be generator. तब मैंने यहां इंटीजर भी मान लिए, जनरेटर भी मान लिए और दो ग्रुप मान लिए। बस क्रम विनिमय नियम दिखाना है, कॉम्यूटेटिव लॉ, ए गुणा बी बराबर बी गुणा ए। यहां G one dot G two बराबर प्रूफ करके दिखाना है G two dot G one. Clear? Then by definition तो जी वन इक्वल टू मान लीजिए जनरेटर तो ए ही रहेगा, पहले इस पावर को लिख लीजिए, और जी टू इक्वल मान लीजिए ए की पावर एन, वेयर एम और एन क्या है, दोनों इंटीजर हैं, कोई परेशानी। अब इन दोनों की आप मल्टीप्लाई करिए, जी वन डॉट जी टू, तो यहां है ए की पावर एम डॉट ए की पावर एन, मल्टीप्लाई में पावर ऐड होती है तो ए की पावर एम प्लस एन, इसे मैं लिख सकता हूं एन प्लस एम, क्यों? टू प्लस फोर या फोर प्लस टू सिक्स ही आएंगे तो लिख सकते हैं इंटीजर है। अब इसे लिख सकता हूं ए की पावर एन इंटू ए की पावर एम, और ये हो गया जी टू इंटू जी वन। यहां से तो मैं क्या लेके चला, जी वन डॉट जी टू, तो प्रूफ हो गया जी वन डॉट जी टू बराबर G two dot G one. Hence अतः all cyclic group are abelian.
नोट, ये गलत भी आ जाती है, इसका कन्वर्स गलत होता है। कैसे? ऐसे लिखा होता है all abelian group are cyclic. तो अबेलियन तो एक प्रॉपर्टी होती है, इसलिए ये क्या है, रॉन्ग है। ये ही एक प्रॉपर्टी है। ऑल की जगह पे ऐसे भी लिखा जाता है इस थ्योरम को, every cyclic group is commutative. Clear? तो उम्मीद करता हूं ये छोटी सी थ्योरम आपको बहुत पसंद आई होगी और क्लियर समझ में आ गया होगा। तो प्लीज आप अपने फ्रेंडों को जरूर शेयर करें और सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है। चलिए तो एक और थ्योरम लिखते हैं जो 100% इंपॉर्टेंट है। The order of a cyclic group of a cyclic group is equal to the order of any generator of the group. आइए पहले इसका मतलब समझते हैं। The order of a cyclic group, cyclic group का जो ऑर्डर होगा इक्वल होगा किसके? कोई जनरेटर होगा कोई ग्रुप का, उस जनरेटर के ऑर्डर के बराबर होगा। फिर समझ लीजिए, the order of a cyclic group is equal to, cyclic group जितने भी ऑर्डर का होगा is equal to order of any generator, कोई भी जनरेटर हो ऑफ the group, generator के ऑर्डर के बराबर होगा। क्लियर? सबसे पहले हम बताते हैं आपको कि ग्रुप के अंदर हम एन एलिमेंट लेंगे, एम लेंगे और एस लेंगे। अब मैं बताऊंगा एस कहां तक है, एन कहां तक है और एम कहां तक है। बारीकी से एक एक पॉइंट बता के चलूंगा, ठीक है। चलिए तो proof, let A be, let A be a generator of a group G, तब हम लिख सकते हैं ए ऐसे, ये ए जनरेट कर रहा है, and let A be of finite order n, A कितने ऑर्डर का है, एन ऑर्डर का, और जनरेटर एन है, तब हम लिख सकते हैं या सो that, इस प्रकार हम लिख सकते हैं order of A equal to N. जब order of A equal to N है तो ये इक्वेशन क्या बन जाती है मालूम होगा, ऑर्डर ऑफ एन एलिमेंट पढ़ाया है मैंने, तब ये इक्वेशन बन जाती है ए की power n equal to E. N तक, एन ते कोई छोटा अगर पीछे लौटाऊं तो वो ई के बराबर नहीं होता, तो मैं लिख तक लिख सकता हूं वाइल ए की पावर एस बराबर नहीं होगा ई के, जहां पर जीरो से तो बड़ा होगा परंतु एन से छोटा होगा। आइए मैं जी को यहां रफ के लिए लिख रहा हूं, केवल रफ यहां लिखे देता हूं, यहां दिखाई देगा।
ये इतना लिखा है और ये हो गया ई, लास्ट वाला ही तो ई होता है। अब मैं इससे पहले लिख रहा हूं ए की पावर एस, जब इससे पहले, जब तो एन से ये छोटा होगा, देख लीजिए एन बड़ा है तो ये ई के बराबर नहीं होगा। अभी इसमें आगे और बढ़ेंगे, एन से बड़ा भी लूंगा मैं, ठीक है, तभी तो मैं कह दूंगा वास्तव में इसके अंदर एन एलिमेंट हैं जो सेम ऑर्डर के हैं, ठीक है। आइए, तो ये हो गया कहां तक, zero is less than S is less than, तब प्रूफ क्या करना है, टू प्रूव, प्रूफ करना है order of G equal to N, क्योंकि जनरेटर जो निकला एन ऑर्डर का जनरेटर है, तो cyclic Group भी एन ऑर्डर का होना चाहिए, यही तो क्वेश्चन है। आइए now G contain contain an element in a cyclic group, that is A की पावर एक दो, ये हो गया ई, इतना ये क्लियर हो गया। अब मैं एक बात बता रहा हूं, if possible, क्या पॉसिबल हो सकता है, लेट जी कॉन्टेन ए की पावर कॉन्टेन एलिमेंट, एन एलिमेंट, ये एलिमेंट दिखाई दे रहा होगा, एन एलिमेंट ले लिया मैंने ए की पावर एम, बताऊंगा वो कहां है ए की पावर एम, कब, बिसाइड्स तो आप जानते होंगे इसकी हिंदी, अतिरिक्त उसको छोड़कर, these element way are, यहां लिखे देता हूं, जब एम बड़ा है एन से। आइए इसके अंदर इनको छोड़कर, या इसीलिए लिखा था, अभी हम एलिमेंट ले सकते हैं यहां ए की पावर एम, ए की power m plus one dot dot, जो कि एम बड़ा होगा अब एन से। स्वाभाविक है, आइडेंटिटी ये है, एन से एम बड़ा है तो मैं डिवीजन मेथड लगाऊंगा क्योंकि एन की एम में भाग चली जाएगी। क्लियर? कोसेंट और रिमाइंडर जो बचता है वो एन से छोटा होना चाहिए, आर से, आर के बराबर होगा परंतु एन से छोटा होगा। तो जब ये ए की पावर एम बड़ा, मैंने क्या लिखा है, if possible let G contain an element A की power m besides these element, इन एलिमेंटों को छोड़कर आगे और बढ़ गए हम, जबकि कहा बढ़े तो एम बड़ा है एन से। अब देखो एस इससे बड़ा एन था तो ये आपस में बराबर नहीं हुए, और इससे बड़ा एम है, तो अब मैं लगा रहा हूं डिवीजन मेथड। मॉडुलस में मैंने बाकायदा आपको पढ़ाया कि शेष कब कितना बचता है, ठीक है, बाई डिवीजन एल्गोरिथम, तब हम लिखेंगे m equal n q plus r, m में एन की भाग जाएगी और रिमाइंडर बचेगा आर। क्लियर? क्यू मींस कितनी बार गया क्वोशेंट।
जहां पर zero is less than and equal r, परंतु एन से छोटा होगा। रिमाइंडर जीरो भी बच जाता है, समझे, जीरो भी शेष बच जाता है। पांच की पंद्रह में भाग दोगे तीन बार तो क्यू तो तीन आएगा, नीचे क्या बचा रिमाइंडर जीरो, तो जीरो के बराबर या जीरो से छोटा बड़ा, लेकिन तीन से एन से छोटा ही होगा। कैसे, यहां रफ बता रहा हूं, चलिए मैं मिटा दूंगा। ये पांच की भाग दोगे आप सत्रह में, पांच तिया पंद्रह, तो ये जो दो बचा इस पांच से छोटा ही बचेगा यहां, इसीलिए तो आर क्या होता है, एन से छोटा होता है। ये क्लियर हो गया। अब मैं ले रहा हूं ए की पावर एम, ये वाला जो मैंने अब लिया था बड़े वाला। अब यहां रखेंगे एम की वैल्यू, तो ये हो गया एन क्यू प्लस are, इसे लिख सकते हैं एन क्यू इंटू ए की पावर are, इसे लिख सकते हैं ए की पावर एन के ऊपर क्यू इंटू ए की पावर are, और ये आपकी आइडेंटिटी है। क्लियर? तो ये हो गया ई की पावर क्यू इंटू ए की पावर are, तो ये तो आइडेंटिटी वन है, सिर्फ और सिर्फ बचा ए की पावर are. तो किसके बराबर चल रहा है, ए की पावर एम इक्वल ए की पावर are, दोनों बराबर आ गए ना आगे। अभी मैं इसे थोड़ा सा और लिखे देता हूं, इसे इधर ले जाओगे तो ए की पावर एम अपॉन ए की power r equal to one identity. तो ये हो गया m minus r, identity e की पावर जीरो, तो इसका मतलब m minus r equal zero, m बराबर आर। तो ये तो मैंने अपनी तरफ से बना दिया है, इसकी जरूरत नहीं, तो मैं दिखा दिया है। जब ये दोनों बराबर आ जाए तो आप एक लाइन लिखोगे, वो भी समझा रहा हूं। देयरफॉर ए की power r is already contain in the set, in the set of an element, in the set of an element, in the set of an element, and so that a की power m is also contain. Thus इस प्रकार हम कह सकते हैं G contain an element. आइए मैं दोबारा समझा देता हूं इस डेफिनेशन को। ए की पावर आर जो आया is already contain in the set of an element, क्योंकि ये छोटा है तो इस सेट से पहले जरूर मिलेगा, कहीं ना कहीं होगा, क्योंकि क्या है ये आर एन से भी छोटा है, तो जब यहां एन लिखोगे तो इससे पहले आर होगा। आगे बढ़िए, एंड सो that ए की power m is also contain, a की पावर एम इस एन से आगे भी है, यहां मैंने लिख दिया ये लाइन ये रही, तो इसका मतलब जी कितने एलिमेंट रख रहा है, अब क्या कहूं मैं कह सकता हूं एन एलिमेंट रख रहा है। तब एंड सो that इस प्रकार ए की power m is also contain रखेगा, दस इस प्रकार G contain an element, that is ऐसे लिख सकते हैं order of G equal to n.
तो यही प्रूफ करना था, ये मैंने धीरे धीरे डेफिनेशन के अकॉर्डिंग आपको बताया। उम्मीद करता हूं ये थ्योरम भी आपको पसंद आई होगी। अब छोटे छोटे एग्जाम्पल बता रहा हूं क्वेश्चन कि जनरेटर कितने एलिमेंट के होते हैं। कोई अगर ग्रुप दे रखा और पूछे how many generator, तो कैसे निकालते हैं, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन को और देख लेते हैं, और ऐसे ही मैं अभी तीन क्वेश्चन छोटे छोटे और बताऊंगा कि आप क्लियर समझ जाएं कि इस ग्रुप के अंदर क्या कह रहा है, कितने जनरेटर हैं। एक बार क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। How many element of the group can be used as the generator of the group. इस ग्रुप के अंदर कितने जनरेटर बनेंगे जिन्हें हम यूज कर सकते हैं। कहने का मतलब बस जनरेटर दिखाना है। तो मेथड तो बहुत है, लेकिन मेरा मेथड सबसे अलग है। बस आपको दिखाऊंगा कि जनरेटर कितने हैं। देखिए कहां तक है, ये आठ तक है, तो आप लिखेंगे one eight, two eight, three eight, four eight, five eight, six eight और सेवन एट। क्लियर। अब इनमें आपस में वन को छोड़कर, वन को नहीं, वन को छोड़कर जो कट रहे हो उन्हें काट दीजिए। टू की टेबल से कट रहा है, टू की टेबल से कट रहा है, टू की टेबल से कट रहा है। जो बचे उनको लिखते हैं, लेकिन आठ को नहीं, उसकी वजह से तो हल ही कर रहे हैं। तो यहां बचेगा ए की पावर वन, ए की पावर थ्री, ए की पावर फाइव और ए की पावर सेवन। यही इसका आंसर है। एक और देखिए, ए की power two, three, four, five, six, seven. यहां one seven, two seven, three seven, four seven, five seven, six seven. Seven यहां प्राइम नंबर है, कुछ कटेगा ही नहीं किसी से, तो जनरेटर ये सेवन को छोड़कर सारे हो जाते हैं। ए की पावर वन, टू, थ्री, फोर, फाइव और सिक्स, इतने जनरेटर हो गए इस ग्रुप के। एक और लेते हैं, ए की power one, two, three, four, five, six equal to E, one six, two six, three six, four six, five six. ये कट रहा है, ये कट रहा है, ये कट रहा है, टू की टेबल से सब कट रहे हैं, किसी भी टेबल से आपस में कटने चाहिए। तो यहां बचा ए की पावर वन और ए की पावर फाइव। तो इस प्रकार हम जनरेटर निकालते हैं। तो उम्मीद करता हूं आज की वीडियो आपको जरूर पसंद आएगी, क्योंकि मैंने इस वीडियो में बहुत मेहनत की है। मेरी मेहनत का फल मिल जाएगा अगर आप अपने फ्रेंडों के साथ शेयर कर देंगे। और सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लो, और लाइक ना किया तो अब लाइक कर लो अगर वीडियो आपको पसंद आई हो। ठीक है, तो अब नेक्स्ट वीडियो में मैं आपसे बहुत जल्दी मिलूंगा। तब तक आप इसे देखिए, अपने फ्रेंडों के साथ शेयर करिए, और हाँ, बहुत मेहनत करिए। जितनी ज्यादा मेहनत करेंगे उतनी ही कुर्सी आपको आसान होगी, क्योंकि कुर्सी को छीनना है, दूसरा बहुत ब्रिलियंट है, शायद उस कुर्सी को वो न ले जाए। तो आपको कुर्सी तभी मिलेगी कि जब आप बहुत मेहनत करेंगे। ठीक है।